एपिसोड की स्टार्ट में हम लोग देखते हैं कि चिंचैन पे वो घोस्ट अपनी आप को कंट्रोल करने की कोशिश करता है, लेकिन तभी चिंचैन थोड़ा सा होश में आता है और उसे कहता है कि तुम मेरे ऊपर काबू करना चाहते हो, और वो कहता है कि लाइटनिंग ब्लड लाइन। और उसके बाद हम देखते हैं कि उस घोस्ट के ऊपर लाइटनिंग जो उसकी ब्लड लाइन की पावर होती है वो उससे उस पर अटैक करने लगता है, जिस पर वो कहता है कि ये किस तरीके की पावर है। तो वो कहता है ओह ये तो तुम्हारी ब्लड लाइन पावर है, लाइटनिंग ब्लड लाइन। जिस पर वो कहता है कि तुम सच में एक अच्छे इंसान हो और तुम मेरे एक अच्छा वेसल बनोगे, तुम्हारी बॉडी बहुत काम की आएगी मेरे लिए। वो कहता है कि तुम्हारे पास सोल पावर है वो भी इतनी ज़्यादा, और अब तो दूसरी बात लाइटनिंग पावर भी है। वो बहुत खुश होता है कि मेरी आखिरकार दस हज़ार साल बाद मेरा यहाँ पे दोबारा से आना बहुत अच्छा रहा। और तभी उस पर वो लाइटनिंग ब्लड लाइन है वो उस पर अटैक करने लगते हैं, जिस पे वो बहुत ज़्यादा हर्ट होता है और कहता है कि ऐसा कैसे हो सकता है, ये मुझे हर्ट कैसे कर सकती है। जिस पे वो उस पर लगातार लाइटनिंग गिरने लगती है। तो वो कहता है कि इस लाइटनिंग में ज़रूर कुछ ना कुछ अलग बात है। तो वो वहाँ पे तभी चिंचैन उस पर अटैक करने वाला होता है, लेकिन वो चिंचैन को पकड़ लेता है अपने दो और हाथ निकाल के, और वो चिंचैन को कहता है कि भले ही तुम्हारी ब्लड लाइन एक अलग प्रकार की हो, लेकिन तू मुझे फिर भी नहीं हरा सकता। और वो उसे लेके उसके स्पिरिचुअल सी में चला जाता है और वहाँ पे वो कहता है कि मैं तुझे डायरेक्टली तेरे ही कोर से जाके एब्जॉर्ब करूँगा तेरी सारी स्पिरिचुअल पावर और तेरी सोल को यहीं ख़त्म कर दूँगा। जिसमें वो वहाँ पे जा रहे होते हैं और हम तभी वहाँ पे देखते हैं कि उसी छोटी सोर्ड को जो कि वहाँ पे तभी अपनी फॉर्म में आ जाती है और वो कहता है घोस्ट ये किस तरीके की तलवार है, और वो तलवार उस पर अटैक करने के लिए जाती है तो चिंचैन से दूर फेंक देती है। जिस पे वो कहता है कि एक छोटी सी सोर्ड मुझ पे हमला करेगी, तो वो उस पर अपनी पावर से अटैक करता है, जिस पे वहाँ पे वो सोर्ड वो तबाह हो जाती है और खुश हो बहुत खुश होता है वो घोस्ट की आखिरकार मैंने इसे तबाह कर दिया। और फिर तभी हम देखते हैं कि वो सोर्ड वापस से रीजनरेट हो जाती है और अब की बार वो एक बुक का रूप ले लेती है। उसके बाद उसमें से कुछ स्पेल निकल के आते हैं और उस घोस्ट के चारों तरफ घूमने लगते हैं, जिसमें वो बहुत ज़्यादा पीड़ा में होता है और बहुत ज़्यादा चिल्लाने लगता है। और हम देखते हैं कि उस घोस्ट से जितनी भी पावर निकल रही होती है वो सारी चिंचैन के अंदर जाने लगती है उसकी ब्लड लाइन के रूप में, जिसपे वो चिंचैन कहता है कि चला जाए यहाँ से। और हम देखते हैं कि घोस्ट वो बहुत दूर चला जाता है उसके ऊपर। तभी चिंचैन बाहर आता है और हम देखते हैं कि वो घोस्ट उस स्पेल को ब्रेक करके वहाँ से भागने की कोशिश करता है और वो वहाँ से भाग भी जाता है और वो चिंचैन के शरीर से बाहर निकल जाता है। उसके बाद हम देखते हैं वो वहाँ से भागने की कोशिश करता है, लेकिन तभी चिंचैन की वही सोर्ड बाहर आ जाती है जो उसे वहाँ से स्पिरिचुअल होल से मिली थी, जिस पे वो वहाँ पे अपनी सोर्ड को करता है और उसकी सोर्ड उस घोस्ट को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेती है। तो वो सोचता है कि किस तरीके की सोर्ड है, इसने इसे कैसे एब्जॉर्ब कर लिया। और फिर हम देखते हैं कि वो कहता है कि आखिरकार ये घोस्ट पकड़ा गया और कहता है कि मुझे नहीं पता था कि इतने दस हज़ार सालों से यहाँ पे इस जेड पेंडेंट के अंदर ये चीज़ है। वो कहता है कि मैंने अनजाने में ही सही लेकिन गी फैमिली को बहुत ही बड़ी मुसीबत से बचा दिया। और वहाँ से जाने लगता है और कहता है कि ओह मैं तो एक चीज़ भूल गया। तभी वो वहाँ पे एक वो ब्लड फॉर्मेशन वापस लगा के चला जाता है और बाहर जाता है। तो वहाँ पे पैट्रिक गी पूछते हैं कि आपको यहाँ पे इतनी देर क्यों लग गई और अब आप अब तक क्या थे, क्या आपको वहाँ पे कुछ मिला? जिस पे वो कहता है कि मैंने वहाँ पे जाके बहुत कोशिश की, मुझे वहाँ पे कुछ नहीं मिला और मैं वहाँ जाते ही ब्लड फॉर्मेशन में फंस गया था।
तो वो तभी एल्डर पूछते तो आप इतनी देर तक वहाँ पे क्या कर रहे थे? तो वो कहता है कि मैं वहाँ पे सो रहा था। वो हैरान होते थे कि सो रहे थे। तभी वो कहता है कि लेकिन मुझे फिर भी वहाँ से एक चीज़ मिल गई, तो उन्हें वही जेड दिखाता है। तो वो बहुत ज़्यादा हैरान होते हैं वहाँ के पैट्रिस, और वो ये कह के जाने लगता है कि ठीक है अब मुझे मेरी चीज़ मिल गई जो आपको चाहिए थी, और वो वहाँ से चले जाता है। और तभी हम लोग देखते हैं कि वहाँ पे चिन फैमिली में वो बुज़ुर्ग आदमी और कोई नहीं बल्कि लेडीज़ ऑफ फैन के फादर थे, और वो उन्हें अपनी सारी बात बता दी थी, जिस पर बहुत गुस्से में आते हैं कि आखिर इस चिन चैन समझता है कि अपने आप को। और वो कहता है कि तुम लोग फिक्र मत करो, मैं तुम्हारे और अपने इन दोनों ग्रैंड चाइल्ड का चिन चैन से बदला ज़रूर लूँगा। जिस पे वो उसे बताती है कि उसे जाओगे यानी कि लॉर्ड लिंगवू की प्रोटेक्शन मिली हुई है। जिस पे वो कहता है कि तुम्हारा जो लॉर्ड लिंगवू है वो दुनिया में सिर्फ इस पूरे ची किंगडम में दो ही लोगों से डरता है, एक तो मैं और दूसरा चिन बाइतेन यानी कि तुम्हारे दूसरे फादर, फादर इन लॉ। और वो कहता है कि वो चाहता है कि हम दोनों फैमिली आपस में लड़े और उसके बदले में हम दोनों आपस को ही ख़त्म कर ले, जिसकी वजह से वो और भी ज़्यादा पावरफुल बन जाए। और वो कहता है कि लेकिन मैं ऐसा होने नहीं दूंगा। और वो कहता है कि हम जल्द से जल्द जाके उस चिनचैन को ख़त्म करेंगे। जिस पे वो पूछता है कि वो आखिर है कहाँ, तो उसका वहाँ पे ग्रैंडसन बताता है चिनफैंग कि वो अभी गी फैमिली में गया है वहाँ पे उनसे अपनी डेप्थ को कबूल करने की। जिस पे वो कहते हैं हो तो चलो गी फैमिली में, तो वहाँ पे जाने लगते हैं। और हम देखते हैं कि वहाँ पे पैट्रिच नियन वहाँ पे होते हैं। तभी वहाँ पे उनका एक जो आदमी होता है वो बताता है कि मैंने पता लगा लिया, और कहता है कि जो चिनचैन है वो सिटी में वेस्ट पे रहता है और यहाँ पे चिन फैंग है वो अभी चिन फैमिली में रहता है, और चिनचैन को चिन फैमिली से निकाल दिया गया था। जिस पे वो अपने दो आदमियों को कहता है कि तुम लोग चिनचैन को देखने के लिए जाओ, और वो कहता है कि चलो अब हम सब लोग वहाँ पे जाएंगे जहाँ पे चिन फैंग है। और तभी वो नोटिस करते हैं कि उन्हें कोई देख रहा है, तो वो कहते हैं कि छुपने की ज़रूरत नहीं है, बाहर आ जाओ। तो वो बाहर आता है और वो उसे तभी मारने के लिए जाने वाला होता है वहाँ का एल्डर। तो वो कहता है उसे पैट्रिस के रुक जाओ, और वो उसे एक कागज़ फेंक के मारता है, जिस पर वो कहता है कि ये जाके अपने जाओगो को दिखा देना और कहना कि मेरे मामले में टांग मत अड़ाए, और कहता है कि जाओ यहाँ से। जिस पे उसके बाद हम लोग देखते हैं कि वहाँ पे सारी बात एम्परर को पता लग जाती है कि जाओ जैन यहाँ पे आ चुका है और वो चिनचैन को मारना चाहता है। तो वो कहता है कि ये लोग मुझे शांति से रहने क्यों नहीं देते। और फिर तभी वहाँ पे दूसरा सर्वेंट आता है और वो उन्हें बताता है कि यहाँ पे गुशन परफेक्शन के पैट्रिस आ गए हैं और वो यहाँ पे अपने बेटे की मौत का बदला लेने के लिए आए हैं। तो वो कहते हैं कि जल्द से जल्द यहाँ पे जाओगे को बुलाओ और प्रिंस लिंगवो को भी यहाँ पे बुलाओ जल्द से जल्द। जिस पे हम तभी देखते हैं कि चिनचैन अपने घर पे होता है तो उसकी मोम उसके पास जाती है और उसका हाथ पकड़ती है। तभी उसे नोट पता लगता है कि चिनचैन की कल्टीवेशन तो और बढ़ गई है। जिस पे वो अपना हाथ हटा के अपनी मोम से कहती है कि मैं थक गया हूँ, मैं रेस्ट करने के लिए जा रहा हूँ। जिस पे वो कहती है कि ठीक है, और कहती है मैं खाना बनाने के लिए जा रही हूँ। और हम देखते हैं कि वहाँ पे चिनचैन उन्हीं जो पेंडेंट उसे वहाँ से मिले थे जेड उनसे कल्टीवेट कर रहा होता है और कह रहा होता है कि आखिर वो वो सोर्ड किस तरीके की है, वो रस्टी सोर्ड, वो ज़रूर बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है और उसका कोई ना कोई इतिहास है, मुझे पता करना होगा। और हम दूसरी तरफ देखते हैं कि वहाँ पे जाओ जैन, जाओ फैंग और चिन फैंग, चिन फैन दोनों ही चारों लोग वहाँ पे गी फैमिली के घर में जाते हैं और उनका गेट तोड़ के पूछते हैं कि है कहाँ पे चिनचैन। तो वो बताते हैं वहाँ के पैट्रिस की वो तो यहाँ से बहुत देर का जा चुका है। तो वो कहते हैं कि ओ तो चलो वेस्ट में, और हम देखते हैं वहाँ से चले जाते हैं। उसके बाद वही दो लोग जो वहाँ पे गुशन परफेक्शन के होते हैं वो चिनचैन के घर के बाहर होते हैं और ऊपर से देख रहे होते हैं और कह रहे होते हैं कि यही है चिनचैन का घर, और अंदर जाने के लिए वहाँ पे अंदर कूद जाते हैं। उसके बाद हम चिनचैन को देखते हैं कि जो वहाँ पे उस रस्टी सोर्ड को कल्टीवेट करने की कोशिश कर रहा होता है और उसके बारे में अब भी सोच रहा होता है कि आखिर ये है क्या। और तभी उसे पता लगता है कि यहाँ पे तो दो श्वैन लेवल के कल्टीवेटर्स आए हुए हैं। तो वो सोचता है कि अब मुझे इनसे लड़ना ही होगा। और उसके बाद हम देखते हैं कि वो दोनों बाहर होते हैं और उसकी दीवार तोड़ के अंदर चले जाते हैं, लेकिन उन्हें जाते सरप्राइज़ मिलता है कि चिनचैन तो तैयार था और वो उन पर अटैक करने लग जाता है जी चिनचैन, जिस पे वो उन दोनों को पीछे फेंक देता है और घर से बाहर फेंक देता है, जिस पे वो कहते हैं कि ऐसा कैसे मुमकिन है, हमारे अटैक तुम पे काम क्यों नहीं कर रहे, मेरी इतनी पावरफुल शील्ड को तूने इतनी आसानी से कैसे हरा दिया। जिस पे वो कहता है कि तुम्हें ज़्यादा जानने की ज़रूरत नहीं है। जिस पे वो कहता है कि बच्चे तूने हमारे यहाँ पे यंग मास्टर को मारा था, इसलिए तुझे उनकी मौत की सज़ा ज़रूर मिलेगी। और वो दोनों से दोनों तरफ से घेर लेते हैं। तो जिस पे शिनचैन सोचता है कि मुझे जल्द से जल्द इन दोनों में से किसी एक को तो ज़रूर हराना होगा, वरना मेरे लिए मुसीबत और बढ़ जाएगी। और वो उन्हीं फ्लाइंग स्वॉर्ड को और तेज़ी से करने लगता है। तभी वहाँ पे वो दूसरे को देखता है तो वो उस पर कोई मेंटल पावर से अटैक करता है, जिस पे वो अपना कंट्रोल खो लेता है और वो वहाँ पे थोड़ी सी बेहोशी की और नशे से की हालत में हो जाते हैं। जिस पे वहाँ पे दूसरा कहता है कि चिनचैन अब तुम मुझसे नहीं बचेगा, और वो उस पर अटैक करने के लिए सर्कल में बीच में कूद जाता है, जहाँ पे चिनचैन उसे बड़ी आसानी से उसके बहुत सारी चोट पहुँचा देता है और उसे बाहर फेंक देता है। उसके बाद वो अपना पावरफुल अटैक इस्तेमाल करता है, जहाँ पे चिनचैन भी अपना सोर्ड इंटेंट इस्तेमाल करता है और वो उसके पास उसे भेज देता है। और वो भी कहता है कि देखता हूँ मैं तुम्हारा सोर्ड इंटेंट कितना पावरफुल है, और वो उसके सोर्ड इंटेंट को पूरी पावर से रोकने की कोशिश करता है, लेकिन वो उसके सोर्ड इंटेंट को आखिरी में रोक ही देता है, जिस पे चिनचैन को भी फिक्र होने लगता है, लेकिन वो फिर से सोर्ड इंटेंट बनाता है। लेकिन तभी वो कहता है कि बच्चे अब की बार मेरी इस अटैक से बच के दिखा, जिस पे वो हमें से एक पावर का अटैक करने लगता है। तो चिनचैन भी उस पर उन सोर्ड इंटेंट से अटैक करता है और उसकी वो पावर को ख़त्म कर देता है, जिस पे वो चिनचैन पे अटैक करने के लिए फिर से जाता है, लेकिन तभी वो अपनी उन्हीं फ्लैंग नाइफ्स को बुला बुला लेता है और उससे उसे मार देता है, जिस पे वो कहता है कि तुमने चिन फैंग को बेफालतू में फंसाया, असली में तुम ही हो जिसने यंग मास्टर को मारा, और वो कहते हुए मर जाता है। वहाँ पे वो दूसरा भी होश में आ जाता है और ये देख के वो बहुत गुस्से में होता है, जिस पे वो चिनचैन पे अटैक करता है, जिस पे चिनचैन उसके अटैच को डोज कर देता है और फिर उस पर एक बहुत ही ज़्यादा पावरफुल अटैक करता है, जिस पे हम बाहर देखते हैं कि उसकी मोम भी होते हैं और बहुत सारे गार्ड भी होते हैं, जिस पे उसकी मोम कहती है कि जाओ यहाँ पे लॉर्ड कैंग और प्रिंसिपल ली को लेके आओ, तो अगर तुम लोग अंदर जाओगे तो तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा। जिस पे वो भी बाहर होती है और हम देखते हैं कि वहाँ पे वो सोचता है कि मैंने चिनचैन को आखिरकार मार दिया, लेकिन हम तभी देखते हैं कि जब वहाँ से धूल हटती है तो चिनचैन तो बिल्कुल एकदम ठीक होता है। तो वो कहता है कि तू ही है जिसने चिन फैंग पे सारा इल्ज़ाम लगाया और तूने है जो चिंचैन, तूने यंग मास्टर को मारा था। और वो वहाँ से ये कह रहा होता है और तभी वो वहाँ से भागने की कोशिश करता है, लेकिन तभी चिंचैन उन्हीं फ्लाइंग नाइफ से उस पर अटैक करता है। और जब चिंचैन उस पर अटैक करने वाला होता है तो वो वहाँ से दूर हट जाता है। उसके बाद वो देखता है कि मैं क्या करूँ, तो वो वहाँ पे तभी अपनी पावर से एक नीचे अटैक करता है जिस पर वहाँ पे धूल उड़ने लगती है और भागने की कोशिश करता है। तभी चिंचैन अपनी उन्हीं फ्लाइंग स्वॉर्ड की मदद से वहाँ पे कुछ एन्चेंटमेंट करता है जिससे वो एक प्रिज्म में बदल जाता है वहाँ पे सारी जगह और वो वहीं पे रुक जाता है। तो वो कहता है कि तुम क्या सोचते हो कि ये मुझे रोक पाएगा? तो वो उस पर अपनी पावर से अटैक करता है तो उसे पता चलता है कि तो फोर्थ टायर है, जिस पर वो सोचता है कि तुम्हारे पास ये ट्रेजर कहाँ से आया, जिस पर वो कहता है कि तुम्हें सोचने की ज़रूरत नहीं है ये बात। तो भी तभी वो कहता है कि हम्म, तो क्या हुआ तुम्हारे पास ये ट्रेजर है, अगर मैं तुम्हें मार दूंगा तो ये अपने आप ही टूट जाएगा। और वो उस पर फिर से अटैक करने के लिए जाता है, जिस पे पहले चिंचैन ही अटैक कर देता है और वो कहता है कि इस पे मुझे अपने मेंटल अटैक काम नहीं करेंगे, मुझे कुछ ना कुछ सोचना होगा। तो वो अपनी स्वॉर्ड को ढाल बना के वहाँ पे उसके अटैक से बचता रहता है। तभी वहाँ पे चिंचैन अपनी पावर का इस्तेमाल करता हुआ उसके सामने कुछ क्लोन से कर देता है, अपनी तेज़ी से भागता है वो, जिस पर उसे समझ में नहीं आता कि वो किससे बचे और किससे ना। और वो तभी उसे फिर से उसी मेंटल पावर के अटैक्स में इल्यूज़न में डाल देता है, जिस पर वो इल्यूज़न में जाते ही चिंचैन उसे मार देता है। और फिर तभी हम लोग देखते हैं कि चिंचैन वहाँ से बाहर आता है और वो तभी सभी गार्ड्स पूछते हैं कि मास्टर चैन वहाँ पे जितने भी वो किलर्स थे वो कहाँ पे गए? तो वो कहता है कि वो मर गए। वो हैरान होते हैं कि वो मर गए और वो अपनी मोम को कहता है कि चलिए मोम। और तभी उसकी मोम कहती हैं क्यों ना हम पिल पवेलियन यहाँ पे और भी जो बड़े बड़े लोग हैं सभी को बुला ले, जिस पे वो कहता है कि नहीं मैं नहीं चाहता उनको मेरी वजह से कोई भी दिक्कत हो, आप बस इतना कीजिएगा, आप वहाँ पे घर में अंदर ही रहिए, आप बाहर मत आइए। और वो जब उसकी मोम अंदर वो उन्हें छोड़ देता है तो उनके ऊपर भी एक वहाँ पे कवच बना देता है जिससे वो लोग वहाँ पे उनके अंदर ना जा सके। और फिर एक और वहाँ पे सराउंडिंग कर देता है उस जगह की जिससे कोई भी अंदर ना आ सके। और तभी वो उसकी मोम कह रही होती है कि देखा पोतिन हमारा बेटा अब बहुत ही ज़्यादा समझदार हो गया। और वो कहती है कि चाहे कुछ भी हो जाए मैं अपने बेटे पे खरोच भी नहीं आने दूंगी। और हम देखते हैं कि तभी पैट्रिस नियन वहाँ पे चिन फैमिली के हाउस में पहुँच जाते हैं और वहाँ पे वो एल्डर होते हैं, वो एल्डर जाके वहाँ के जो भी गार्ड होते हैं उनको एक मारते हैं जिससे वो गेट तोड़ के अंदर आ जाते हैं, जिस पे वहाँ पे चिन फैमिली के एल्डर होते हैं और कह रहे होते हैं कि ये मास्टर कौन है जिन्होंने इतनी हिम्मत की यहाँ पे इस तरीके से आने की। और वो उस पर अटैक करने के लिए जाते हैं जिस पर वो बड़ी आसानी से एल्डर उन्हें पीछे धकेल देते हैं कि अटैक में। और फिर तभी वहाँ पे जो उनके दूसरे एल्डर होते हैं वो भी आते हैं और कहते हैं तुम्हारी इतनी ज़रूरत, और तो वो भी अपने अटैक को उन पे करते हैं जिस पे वो उनके भी अटैक को बड़ी ही आसानी से ख़त्म कर देते हैं। तभी वो उन दोनों पे अटैक करने के लिए जाते हैं उन्हें मारने के लिए। तभी वहाँ पे जो उनके ग्रेट एल्डर होते हैं वो भी आ जाते हैं। तो वो कहते हैं कि मैं नहीं जानता कि ये ग्रेट आदमी है कौन, पर आप यहाँ पे चिन कंट्री में चिन फैमिली में आप ये सब नहीं कर सकते। तो वो कहते हैं कि तुम होते कौन हो? तो वो फिर से उस पर अटैक करने के लिए जाते हैं, लेकिन तभी वो उन्हें दूर फेंक देता है। और फिर तभी हम देखते हैं कि वो वहाँ पे जो होते हैं वहाँ के पैट्रिस वूशी, वो उन्हें कहते हैं कि तुम्हारे चिन फैंग ने मेरे बेटे को मारा है, मैं सिर्फ उसका रिवेंज लेने के लिए आया हूँ। जिस पे वो उन्हें कहता है कि आपकी ज़रूरत, तभी वो कहता है कि अपने गार्ड को कि जाओ, और वो हम देखते हैं कि वो गार्ड इतना ज़्यादा पावरफुल होता है कि वो आराम से उसे उनके ग्रेट लीडर को आसानी से संभाल लेता है और उन्हें दूर फेंक देता है, जिस पे वो उन्हें ऑर्डर देता है कि जाओ पूरे के पूरी चिन फैमिली को मैं खोजो और मुझे चिन फैंग को यहाँ पे घसीट के लेके आओ। और उसके बाद हम देखते हैं कि वहाँ पे तो वो लोग वहाँ के उनके जो भी चीफ फैमिली के जो डिसिपल्स होते हैं उन सभी को मारने पीटने लगते हैं। तो उनमें से एक कहता है कि मैं जानता हूँ कहाँ पे हूँ, जिस पे ग्रेट एल्डर कहता है कि नहीं रुक जाओ, तुम ये नहीं बता सकते। तो वो कहता है वहाँ का वो स्टूडेंट कि वहाँ पे आप चिन फैंग के लिए हम सभी लोगों की ज़िंदगी खतरे में डाल रहे हैं, चिन फैंग और हम लोग दोनों एक ही तो फैमिली से हैं, तो आप लोग ये पक्षपात क्यों कर रहे हैं। जिस पे वो उन्हें बता देता है कि वो कहाँ पे है, वो वेस्ट में है, वो बता देता है। जिस पे वो कहते हैं कि हमें रास्ता दिखाओ वहाँ पे जाने के लिए, जिस पे उनकी बात मान लेता है और उनके रास्ता दिखाने लगता है। और हम तभी वहाँ पे दूसरी ओर देखते हैं कि लेडी जाओ और जाओ जैन सभी लोग वहाँ पे उनके घर के बाहर पहुँच जाते हैं और चिल्ला रहे होते हैं कि चिन यू चिन बाहर आओ, कहाँ पे हो तुम। और तभी हम लोग देखते हैं कि वो उनका गेट भी तोड़ देते हैं, लेकिन वहाँ पे वो फिर भी उनमें से कोई बाहर नहीं आता। और तभी हम देखते हैं कि वहाँ पे लॉर्ड कैंग और सभी लोग आ जाते हैं। तो लॉर्ड कैंग वहाँ पे कहती है कि जाओ यूची तुम्हारी हिम्मत कैसे होगी यहाँ पे गुशन परफेक्शन के साथ मिलके यहाँ पे अटैक करने की। जिस पे वो कहती है कि आज तुम ये मुझ पे इल्ज़ाम कैसे लगा सकते हो प्रिंस कैंग, मैं यहाँ पे गुशन परफेक्शन से नहीं मिली हुई हूँ। तभी वहाँ पे जो जाओजन होता है उसे रुकने के लिए कहता है और कहता है कि मुझे यहाँ पे कुछ अटपटा लग रहा है। और कहते हैं कि यहाँ पे एक बहुत बड़ी लड़ाई हुई है, जिस पे हम तभी देखते हैं कि वहाँ पे बारू उनकी बहन भी आ जाती है चिन यूचिन, और वो सभी होते हैं। तो पूछती है कि, कि आप सभी लोग ठीक है, उसके भाई पूछते हैं तो वो कहती है कि हाँ बिल्कुल ठीक हूँ। और तभी वहाँ पे चिन चैन भी आ जाते हैं और वहाँ पे सभी ये देख के बहुत खुश होते हैं। और तभी वहाँ पे जाओ जैन पूछता है उससे कि क्या तुम ही चिन चैन हो। और फिर तभी वहाँ पे लॉर्ड कैंग उसे बताते हैं कि ये पैट्रिक जाओ है, जाओ फैमिली से। और तभी जाओ जैन उसे कहता है कि मैं यहाँ पे अपने दोनों ग्रैंड चाइल्ड का बदला लेने के लिए आया हूँ, जिस पे वो चिन चैन कहता है कि ओ इन दोनों यूजलेस इंसान का बदला लेने के लिए, जिस पे चिन फैंग उसे कहता है कि चिन चैन ज़्यादा मत बोलो। और तभी वहाँ पे जाओ जैन कहते हैं कि तुमने मेरे एक पोते चिन फैंग को तो वहाँ पे अकेडमी के कंपटीशन में उसकी सारी कल्टीवेशन को ख़त्म कर दिया और दूसरे को फाइव किंगडम कंपटीशन में ख़त्म कर दिया, उसका एक हाथ काट दिया। और कहता है कि ये जो दुश्मनी है इतनी आसानी से नहीं जाएगी। और यहीं पे हमारा एपिसोड ख़त्म हो जाता है। Thank you दोस्त।